Hello fans, welcome to manhwa Prime. ये है revenge सीकर सीरीज का एपिसोड 326। Now let's begin. इस एपिसोड को स्टार्ट करने से पहले पिछले एपिसोड की कुछ गलतियां। ये बेबी बीस्ट जो कि पिछले कुछ एपिसोड में दिखा था, मैंने बताया था ये लावा के पूल में तैर रहा है, लेकिन नहीं, ये ब्लड के पूल में तैर रहा है। और साथ ही ये baby beast black dragon sect की रेसिपी है, जिसे बनाने के लिए उन्होंने इसके अंदर हजारों बच्चों को मार के डाला है। और साथ ही हाउंटेन गॉड ने इसी बेबी बीस्ट के सर के अंदर अपना फ्रेगमेंट डाला था, जो कि पिछले एपिसोड में मिंग ने हाथ डालकर वापस बाहर निकाल लिया है। ये गलती हमें बताई है मिस्टर नो नेम ने। Thank you भाई। गलती नंबर टू, पिछले एपिसोड में मिंग के साथ इस लड़की को मोन्यूमेंट ऑफ मेरिट मिला था। उस मोन्यूमेंट ऑफ मेरिट का सही नाम है मेरिट ऑफ स्टैनली, और ये गलती हमें बताई है मिस्टर नयान ने। Thank you भाई। तीसरी और आखिरी गलती जो कि है वेलकरी कॉइन्स की। वेलकरी कॉइन वर्ड आपको सुनने में नया लग रहा होगा। इस कॉइन का ओरिजिनल नाम गॉड कॉइन्स है, और ये गलती हमें मिस्टर दिनेश खान ने बताई है। Thank you भाई। और अब यहाँ से इस एपिसोड को शुरू करते हैं। एपिसोड की स्टार्टिंग देखते हैं मिंग टियांजू के सभी लोगों से बात कर रहा होता है। मिंग उन सभी की सैलरी बढ़ा देता है और साथ में उनको काफ़ी अच्छी तरह से ट्रीट करता है, उनकी रेस्पेक्ट करता है। इससे उन सभी के अंदर बहुत ज़्यादा जोश आता है। वो टियांजू के लिए मरने मारने की बात करने लगते हैं। वो सभी कह देते हैं अगर हम हमारे लक्ष्य को नहीं पा पाते हैं तो हम सभी खुद को ही मार लेंगे। मिंग उन सभी के इस जोश से बहुत ज़्यादा खुश होता है और उन सबसे कहता है बस थोड़ा टाइम हो, उसके बाद मैं भी टियांजू को ज्वाइन कर लूँगा और फिर हम सब साथ में मिलकर लोगों की मदद करेंगे। उन सभी लोगों की जो कि बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, उन सभी को हम न्याय दिलाएंगे। इसके बाद में टियांजू के सभी लोग वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद में मिंग हाउटियन सेक्ट के कुछ लोगों को वहाँ बुलाता है और उन सभी को समझाता है कि ओल्ड बैंक को किस तरह से चलाना है, किस तरह से उसे डेवलप करना है और किस तरह से सभी लोगों को उस बैंक के बारे में बताना है। क्योंकि वैसे तो बैंक दो है, न्यू एंड ओल्ड, लेकिन किसी कारण से अगर न्यू बैंक को कोई और कब्जे में ले लेता है तो अब इनके पास में एक बैकअप बैंक रहेगा। मिंग उन सभी को अच्छी तरह से इंस्ट्रक्शन देता है और फिर उसके बाद में एक दो काम और करके सीधे प्रिंसेस मेंशन तक चला जाता है। मिंग जब ये सारा काम खत्म करने के बाद में मेंशन पूछता है तब उसे पता पड़ता है प्रिंसेस फैंसी भी इंजर्ड है। मिंग इस बारे में फैंसी से पूछता है। फैंसी बताती है ये जो मेरे ऊपर इंजरी हुई है ये सब मेरी वजह से हुई है, मैं बहुत ज़्यादा केयरलेस हो गई थी, मैंने बिल्कुल भी सोचा ही नहीं था कि वहाँ पर गॉड के तीन क्लोन हो सकते हैं। उन क्लोन्स में से एक क्लोन ने पीछे की साइड से मुझ पर अचानक से अटैक कर दिया, उसी वजह से ये सब हो गया। चलो छोड़ जाने दो सबको, तुम बताओ तुम्हारा कैसा रहा, क्या तुम्हारा काम हो गया?
मिंग कहता है, जैसा मैंने सोचा था बिल्कुल वैसा ही हुआ है। हाउटियन सेक्ट अब मेरे कंट्रोल में आ गया है। इसके साथ ही मैंने कुछ लोगों को मोरल बूस्ट दिया है और कुछ लोगों को इंस्ट्रक्शन दिए हैं। इस सब के अलावा मैं अब एक डिप्यूटी लीडर भी बन गया हूँ। जैसे मिंगी कहता है, फैंसी बॉलीवुड अवतार में जोर से चिल्लाती है, नहीं। फिर वो आगे मिंग से कहती है, कुछ भी करो लेकिन जल्दी से जल्दी इस पोस्ट को छोड़ दो, तुम्हें ज़्यादा टाइम तक इस पोस्ट के ऊपर नहीं रहना चाहिए। हाउटियन गॉड बहुत ज़्यादा खतरनाक है, हो सकता है जिसे तुम अपना एग्रीमेंट समझ रहे हो ये सब उसकी कोई चाल हो, और जब तक तुम्हें पता पड़े कि तुम उसकी चाल के अंदर फंसते हो तब तक काफ़ी ज़्यादा देर हो चुकी हो। वो तुम्हें बुरी तरह से अपनी चाल के अंदर फंसा चुका हो। हाउटियन गॉड को हम बिल्कुल भी कम नहीं समझ सकते हैं, वो बहुत शातिर है। इसके बाद मिंग फैंसी को अपना पूरा प्लान बताता है जो कि हमें नहीं बताया जाता। जो भी प्लान होगा वो आगे पता चल जाएगा। इस प्लान को सुनने के बाद में फैंसी थोड़ा शांत होती है और मिंग से कहती है, चलो अभी के लिए तो ये ठीक है, लेकिन फ्यूचर का क्या? फ्यूचर का तुम्हारा क्या प्लान है? आगे तुम क्या करने वाले हो? कल से वॉर की प्रिपरेशन शुरू होगी और ये लगभग आधे महीने तक चलेगी। आधे महीने के बाद में यहाँ से रवाना होना होगा। जब मैं आसपास में नहीं होंगी तब तुम थोड़ा सावधान रहना, क्योंकि जब तक मैं यहाँ हूँ तुम्हारी सेफ्टी का ध्यान रख सकती हूँ, लेकिन जब मैं यहाँ पर नहीं होंगी तब तुम बहुत ज़्यादा बेपरवाह हो जाते हो। इसलिए तुम कोशिश करना कम से कम खतरों को मोल लो और ज़्यादा से ज़्यादा सेफ रहो। यहाँ से सीन शिफ्ट होता है, हम एट्थ प्रिंस को देखते हैं। पिछले एपिसोड को डालने के बाद में मैंने एक पोस्ट डाली थी जिसमें मैंने इसका नाम पूछा था। सबसे पहले इसका नाम व्रो किलिया ने बताया है कि ये एट्थ प्रिंस है। एट्थ प्रिंस का नौकर एट्थ प्रिंस से कहता है, उस लड़के मिंग का बैंक काफ़ी अच्छी तरह से चल रहा है। अगर ऐसे ही चलता रहा तो अगले तीस साल के अंदर उसके बैंक का प्रॉफिट हमारे राजवंश के अंदर जितना खजाना है उससे कंपेयर किया जा सकेगा। मुझे नहीं लगता योर हाइनेस को ये पसंद आएगा। एट्थ प्रिंस कहता है, इसमें कोई भी दिक्कत होने वाली बात नहीं है। मेरे डैड बहुत जल्दी ही इस बैंक को अपने काबू में ले लेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा दो तीन साल ये बैंक मिंग के पास में रहेगा, उसके बाद में ये बैंक हमारा ही होना है। नौकर कहता है, लेकिन दो तीन साल भी एक बहुत लंबा टाइम हो सकता है। हो सकता है इन दो तीन साल में वो काफ़ी सारे पैसे कमा ले और इन पैसों के साथ में वो क्या करेगा इसका भी कुछ नहीं पता। इसलिए अभी के लिए ऐसे हाथ पे हाथ रख के बैठे रहना बिल्कुल ठीक नहीं होगा। हमें अभी भी कुछ सोचना चाहिए। एट्थ प्रिंस कहता है, लेकिन हम कर भी क्या सकते हैं, वो मेरी आंटी प्रिंसेस फैंसी का हस्बैंड है। अभी के लिए किसी भी तरह का मूव चलना बिल्कुल भी ठीक नहीं होगा। और वैसे भी चाहे वो कितना ही पैसा कमा ले, दो तीन साल के अंदर उसकी जो भी पैसे आएंगे वो भी हम उसे छीन लेंगे। जब वो मरेगा तब कुछ भी अपने साथ में लेके नहीं जा पाएगा। एट्थ प्रिंस की बात सुनकर एट्थ प्रिंस का दूसरा नौकर उनसे पूछने लगता है, क्या सच में ऐसा हो सकता है एम्परर अपनी बहन के हस्बैंड को मारने की कोशिश कर सकते हैं? एट्थ प्रिंस कहता है, तुम्हें अभी ठीक से पता नहीं है, एम्परर बहुत ज़्यादा रूथलेस है। पूरे एम्पायर के अंदर उनसे ज़्यादा रूथलेस कोई भी नहीं है। किस काम को करना हो तो उसके रास्ते में जो कोई भी आएगा वो उसे हटाने से पहले ज़्यादा नहीं सोचेंगे। ये बिल्कुल भी इम्पॉसिबल नहीं है। अब तुम दोनों पूरी तरह से इस सब को भूल जाओ। इस सब के बारे में तुम्हें किसी से भी बात नहीं करनी है।
जैसे ही होंगियंस चली जाए उस लड़के मिंग को मेरे पास में लेके आना। अगर वो मना करे तो हमारे पास में और भी दूसरे तरीके हैं, और ये दूसरे तरीके उस लड़के मिंग को बिल्कुल भी पसंद नहीं आएंगे। लिटिल थर्टी नाइन को मिंग के साथियों ने बहुत ज़्यादा परेशान किया है। रिसेंटली वो बैटलफील्ड से वापस लौट आया है और उसके cultivation के अंदर भी काफ़ी ज़्यादा इम्प्रूवमेंट आया है। मुझे जाकर एक बार उससे बात करनी है। अभी वो बहुत ज़्यादा गुस्से में होगा। अगर हम उसके गुस्से को सही तरह से यूज़ करेंगे तो उसकी मदद से हम मिंग के ऊपर अटैक कर सकते हैं और इससे ऐसा भी हो सकता है हमें बहुत ज़्यादा फायदा हो जाए। और यहीं पर इस सीरीज़ का ये एपिसोड ख़त्म होता है। मुझे पता है ये एपिसोड बहुत ज़्यादा छोटा है, लेकिन इसकी भरपाई मैं एक और एपिसोड आज ही डाल के कर दूंगा। Now thank you for watching.